आज हम बनाएँगे लौकी का हलवा, जिसमें हमें लौकी के सिवा सिर्फ तीन चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे और वो चीज़ें घर में हमेशा अवेलेबल रहती है। और हलवा बनाने का ये अलग तरीका है, जिसमें हमें फूड कलर के बिना अच्छा ग्रीन कलर और कम मेहनत में इसे कैसे जल्दी रोस्ट करेंगे वो ट्रिक बताई है। तो रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Hello gorgeous people, welcome to my channel. I am Payal Rathwa. Lauki ka halwa बनाने के लिए पहले हम एक पतीले में एक लीटर जितना पानी गर्म कर लेंगे। लौकी को इसमें हमें बॉईल करेंगे तो लौकी को छीलकर और ग्रेट करके बिना टाइम वेस्ट किए इसमें हम डाल देंगे, नहीं तो ग्रेट की हुई लौकी अगर ऐसे ही पड़ी रही तो वो काली पड़ जाएगी। तो लौकी को छीलने से पहले हम ऐसे पानी को बॉईल करने के लिए रख देंगे। ये जब तक बॉईल हो रहा है तब तक हम लौकी को ग्रेट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक लौकी ली है बड़ी साइज़ की। अगर इसे वेट में मेज़रमेंट करें तो ये 500 ग्राम है। और लौकी आप ऐसी पट्टी वाली लें जो लौकी एकदम परफेक्ट है हलवा बनाने के लिए, क्योंकि इसमें बीज नहीं रहते हैं और अगर होते भी हो तो ये बहुत ही छोटी साइज़ के रहेंगे। तो इसे मैंने छील लिया है और टुकड़ों में कट कर लिया है, जिससे ये आसानी से ग्रेट हो जाए। तो इसे ग्रेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर लौकी को ग्रेट कर लिया है। अब इसे बिना समय गवाए उबलते पानी में डाल देंगे। हमेशा ध्यान रखें कि लौकी को तुरंत ही ग्रेट करके उबलते पानी में डाल दें, तो ये बिना कलर के भी लौकी का हलवा बहुत ही डिलीशियस दिखेगा। अब इसे चम्मच से एक बार ऐसे ऊपर नीचे कर लेंगे। अब लौकी जब तक अच्छी सी सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे ऐसे ही बॉईल करना है। और इसके लिए कम से कम मुझे 15 मिनट जितना टाइम लगा था। तो अब हम लौकी को टेस्ट कर लेते हैं। तो आप चखकर भी चेक कर सकते हो, ये जैसे ही आप अपने मुंह में रखोगे तो ये अच्छे से गलना स्टार्ट हो जाएगी। या तो आप ऐसे उंगलियों के बीच में रखोगे तो ये बहुत ही आसानी से टूट जाएगी। ये देखिए, बिल्कुल ऐसे ही काफ़ी अच्छी सॉफ्ट हो चुकी है लौकी। अब गैस ऑफ कर देंगे और इसे स्ट्रेनर में निकाल देंगे।
और वैसे ही करके हम एक्स्ट्रा पा, सारा पानी निकाल देंगे और इसे साइड में रख देंगे ऐसे ही। अब हम गैस ऑन करके एक पैन गरम कर लेंगे। पैन में डाल देंगे दो चम्मच घी। 500 ग्राम लौकी में दो चम्मच घी काफ़ी है। अब घी के गर्म होते ही उसमें हम उबाली हुई लौकी डाल देंगे। आप देख सकते हैं लौकी का कलर पहले से काफ़ी अच्छा ग्रीन दिख रहा है। अब इसे हम तीन से चार मिनट के लिए घी में रोस्ट कर लेंगे, जिससे घी का अच्छा फ्लेवर लौकी में आ जाए। इसे मैंने पाँच मिनट के लिए घी में रोस्ट कर लिया था। अब हम डाल देंगे दूध एक कप जितना। मैं यहाँ पर गर्म करके ठंडा किया हुआ दूध ले रही हूँ। आप कच्चा दूध भी डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो या तो हल्का गुनगुना करके भी यूज़ कर सकते हो। इसे हम लौकी में ऐड करेंगे और फिर इसे लौकी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध को हमें पूरी तरह से लौकी के साथ एब्जॉर्ब करवा लेना है। ये देखिए, चार से पाँच मिनट के बाद ये ऐसा हो जाएगा और हम देख सकते हैं कि दूध काफ़ी कम हो चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक दिन की घर की फ्रेश मलाई। ये दो से तीन चम्मच जितनी मलाई है। मलाई से बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर आएगा हलवे में। और अगर घर की मलाई ना हो तो आप कोई भी डेयरी Cream यूज़ कर सकते हो। Cream के साथ ही हम डाल देंगे इसमें चीनी। मैं यहाँ पर हाफ कप चीनी इस्तेमाल कर रही हूँ। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब चीनी जैसे ही गलने लगेगी तो ये पानी छोड़ लेगी और वो दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगी। बस ऐसे ही हमें मिक्स करते रहना है, जिससे ये एक्स्ट्रा सारा पानी और दूध वाला पार्ट है ना, वो सारा जल जाए, यानी कि लौकी में एब्जॉर्ब हो जाए। इसे गाढ़ा होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, पाँच मिनट में ये देखिए ऐसा हो जाएगा। पर अभी भी इसे हमें पका लेना है। जो आप देख सकते हैं किनारे में वाइट पार्ट दिख रहा है, वो हमें दिखना नहीं चाहिए। किनारे से ऐसा दूध वाला पार्ट दिखेगा, फिर ऐसा झाग वाला पार्ट दिखेगा। ये देखिए ऐसा।
और ये हल्का कढ़ाई को छोड़ना स्टार्ट हो चुका है। तो अब ये देखिए फाइनली पूरी तरह से कढ़ाई छोड़ रहा है और किनारे से क्लियर हो चुका है, मतलब कुछ भी नहीं निकल रहा है। तो अब हम ड्राई फ्रूट रोस्ट कर लेंगे। तो साइड में यहाँ पर इसे मैं हलवे को साइड में कर लूँगी और एक चम्मच घी डालकर 10 से 15 बादाम और काजू के ऐसे टुकड़े कर लिए हैं। आप चाहो तो लंबा लंबा भी इसे कट कर सकते हो। इसे हम आधी मिनट के लिए हल्का घी में रोस्ट कर लेंगे। आप हलवा बनाते पहले ही इसे घी में रोस्ट करके निकाल दें और फिर लास्ट में इस टाइम पर डाल दें। तो आधी मिनट हो चुकी है और अब इसे लौकी के साथ अच्छे से मिला देंगे। और लौकी का कलर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ग्रीन कलर दिख रहा है, वो भी फूड कलर डाले बिना। अब इसमें हम लास्ट में डाल देंगे वन बाई फोर चम्मच इलायची का पाउडर। इसे भी हलवे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर इलायची पाउडर के साथ जायफल का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, उससे भी हलवे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब गैस की फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हम गर्मा-गर्म सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें एक्स्ट्रा कोई भी मॉइस्चर नहीं है। वैसे मुझे तो गर्मा-गर्म ये ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं इसे अभी सर्व कर लूँगी। Lauki ka halwa अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपको फूड कलर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लौकी को बॉईल करके घी में हल्का रोस्ट कर लें, फिर डाल दें दूध, मलाई और चीनी। ये डालकर इसे सूखा होने तक पका लें। तो इस तरह से हमारा बहुत ही इजी, कम मेहनत में हलवा तैयार हो जाएगा। I hope आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि रेसिपी आपको कैसी लगी।